हिमाचल से राकेश शर्मा जी स्वागत है आपका सर अधीन साथ स्लाम जाहिन जाहिन स्वागत है राकेश भाई का तो कुछ है नहीं आपके पास निस्खों में से मेरे निस्खों में से कोई कोई निस्खा आपके पास है आपके पास निस्खों मेरे पास है बता तो कौन सा रेक अधीन एक तो बोई नमक जैतून वाला निस्खा ले सकते हैं और जो चे चीजे मैं बताता हूं सौफ सौट जीरा अजवाएं धनिया में थी का हमवजन पाउडर बना कर और एक लें और एक चुटकी नमक जैतून साथ में इस्तेमाल करें पानी मिला कर और कोई ऐलोपेटिक दवा भी ले सकते हैं आप ये जरूरी नहीं कि आप मेरा ही ने उसका लें कोई ऐलोपेटिक दवा भी ले सकते हैं ऐलोपेटिक दवा फॉरण फाइदा करती है युनानी दव है कि गौन सिया से आपको फाइदा है मेरी दूआ है कि आप जल्दी अच्छे हो जाए आप बहुत सहीं वाले इंसान है और आपको भगवान ज़रूर फाइदा दे सकता है बिल्कुल तो राकेश शर्मा जी आप थोड़ा सा वक्त और दीजेगा सर आपके पास तो तमाम नु को की कॉल नहीं लग पाती है इंतजार बिल्कुल मत कीजेगा क्योंकि आप लोग जब महीने भर साल भर इंतजार करते हैं और आपकी बात नहीं हो पाती है तो आप नुसके नहीं अपनाते हैं आप युनानी आरवेट ट्रीटमेंट पॉलो नहीं करते हैं तो आप कॉल ट् से डिसकस किये जाते हैं फिर आपको बताये जाते हैं तो बिल्कुल बिदेरी मत कीजेगा अगले कॉलर है हमारे साथ स्वागत है आपका आपका नाम क्या है सिर्स्कार मैंचाराम जी नमस्कार आपका सवाल सर मैंडम वेंनों जदिश और नमक जेटून गरा हमने रहों हम और आपको शुनु नें रहुदा आप ब्ले मंगा रिया था कि में ले रहा और मुश्मी मेडम ये लाज मनती है और ये लसी बगरा वाला जो बताया था गोल के लेना एक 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 मत तो उसमें लसी टाइब को बन जाता हूँ तो अच्छा नहीं लगता कुछ दिक्कत हो रही उसमें और एक चीज मेंडम समझता है हमारी है कि हमें हाइड वसी अपरेशन हमने करा लिया था है एक कर नहीं कर आया था हलका थोड़ा बढ़ा हूँ जी तो उसमें दर्द रहता है गुलियों में थोड़ा सा तो ये प्राबलम है और दूसरी मेंडम भी हमें ने जो कराया था ना उ उसे थोड़ा सा फाइदा जीसे मैं नमग देतों ले रहा हूं तो फ़रा फाइदा है पंदरा दिन हो गया करीब लेते वह चीजिए इसको घोल के भी ले सकते हैं और गोलियां भी बना कर रख सकते हैं सब को हलका सा पानी मिलाकर गोलियां बना लें क्योंकि ये चिपकता तो है रवड की तरह हो जाता है पानी मिलके तो बहुत जरह सा पानी डाला एंको सब को पीश कर को गोलियां वना लें चने की बराबर तो दो बनार तीन बार आप ले लिए पानी से या दू रौग से तो इससे आपको फाइदा तो शुरू होई गया है और यह खतम होते होत आपको पूरा फाइदा भी ममकिन है, भगवान से मदद मागे, फाइदा शुरू हो गया, आप बहुत जल्दी अच्छे होने वाले हैं, और सिस्ट के लिए आप एक आता है, नमक जैतून जो आप इस्तिमाल कर रहे हैं, इसी का एक सिर्का भी आता है, वो सिर्का जैतून का लें, दो चम्मच और एक चुटकी खाने का सोड़ा उसमें डाल दें, दो चम्मच सिर्के में और पानी में मिला दें, मिक्स करके एक बार पी लिया करें रोजाना, तो मुझे उमीद है कि आपके इस मर्ज में भी शिफा होना ममकिन है, हाइद्रोसल की बार इन्होंने जिक रखिया है, हाँ, वो तो आपरेशन आप करा चुके हैं, और एक तो वजन ने उठाना चाहिए, ऐसे मरीज को, और हमारे गावों में तो एक होती है, लंगोट जो पहलवान लोग बानते हैं, वो लंगोट बानना करिए, या पिर स्किन टाइट नेकर, लंगोट सबसे अच रखती है, जितना आप इसको टाइट रखेंगे उस जगा को, उतना आप फायदे में रहेंगे, काफी दिन तक लंगोट का इस्तमाल करें, राजस्थान से हैं, कृष्णा जी, स्वागत हैं आपका, हालो, नजी, नमस्कार मेंड़ू, जी, नमस्कार मैम, हाँ, मैं यह पूसरी थी, यह जेतना का सिर्का मंगगाई डोक्टर साब को, जो वह खाने से पहले देना या बाद में? कि आ खाने से बाद लेना बहतर है बहतर है एक बार या दो अपनी जरुरूरत के हिसाब से आप दो बार भी ले सकते हैं आपको फायदा मुम्किन है एंपी से है नेहा जी स्वागत है आपका नवस्ती से लो जी जहीं स्वागत है आपका MP वालो हैं अद्धिशलो जी मेरी उम्र है 22 है उसर मुझे की सीउडी का प्रॉबलम में उसर पेट पेट पर बाल आ रहे हैं जी अच्छा देखिए अलसी खरीदें दो चार सू ग्राम ज्यादा सी खरीद लें अलसी और उसमें हलका सा भूनना है इसको ज्यादा नहीं बहुत ज्यादा नहीं हलका सा भून कर पॉडर बना लें और एक च्छमच अलसी का पॉडर और एक चुटकी नमक जैतुन आता है यहां का बैतरी नमक कहलाता है यह राव माटेरियल है एक गिलास यह दो गिलास पानी में एक चुटकी ही डालना है और एक च्छमच अलसी खाएं और यह पानी पी लें जिसमें नमक जैतुन आपने मिल होता और पानी मिलके तो इसका जायका भी नहीं रहता तो यह मुम्किन हो तो दो गिलास पानी में मिलाकर आप पी लिया करें आपको फायदा मुम्किन है बलकुल हकीम साथ बच्चियों में समस्यां बहुत जादा देखी जाती है पी सी ओडी को लेके उन्हें कई कई महिने त से रोग समझने है वो रोग है या नहीं है बिलकुल एक तो सेहतमन इनसान को यह प्राबलम होती नहीं है और होती है तो कभी तफाक से हो जाना कोई बात नहीं है पर अगर मैंसिज नहीं होते तो देखें कितना बलड है आपके अंदर वो कम है तो उसका इलाज करें और लोगों को चाहिए कि अपने रोग पर काम करें और यह जो मैंने इसका बताया यह जो दो तीन वजा होती है इसकी PCOD की उन सब को अच्छा करते हुए फाइदा पहुंचाता है यह रो मैटेरियल है असली जरूर लें असली लेना जरूरी है तो यह अगर वर्म होता है तो व पून बनने लगता है और लीवर अच्छे से काम करता है तो हमारा ब्लट पूरा होता है और याद रखें किसी को भी अगर एक महीने में एक बार भी मैंस आते हैं चाहे वो एक डॉप दो डॉप भी क्यों नहों वो पूरा कहलाता है मुकमल कहलाता है कुछ लोगी सोचते है कि बहुत जादा आना चाहिए कुछ लोग सोचते हैं एक ही डेट पर आना चाहिए ये दो चार दिन पीछे या दो चार दिन आगे ही आता है अगर ये इस तरह से आता है तो इसे रोग ना समझें बलके आप स्वस्त इंसान कहला सकते हैं जी कटनी से है अनीता रावत जी स्वागत है आपका जी नमस्कार मैं नमस्ते सर स्वागत है अनीता जी आपका जी सर आपकी से कलमारी बात वी थी तो रेपोर्ट आ गई है आप रावत जी से बात का लिए आप बताईए गुद मॉर्डिंग गुद आफटर नून गुद आफटर नून गुद आफटर नून गुद सार ये बिटिया की उमर हमारी 20 बर और इसको कहा कि वो निकला है सोगर अच्छा इंसुरेंट नहीं बन रहा है ये बन सी एच बी बन सी 12.5 है एल वो में ट्रेस हो रहा है है ना बनला पात्रूम में आ रही है और इसका नूट्रियल से 16 तर और इसका वो भी निकला है केलस्टरॉल भी निकला है इसको अच्छा केलस्टरॉल और थाईराइट 15.1 ठीक है जी अच्छा कितनी शुगर आई है शुगर आई है एक सो बारा बारा पॉइंट नाइन आई है ये बन सी एच बी बन सी ठीक है ये मोगलोग अच्छा देखिए धनिया आप जानते हैं धनिया और अलसी इन दोनों को हलका सा भूने जादा नहीं और इसको पौडर बना लें और उप समझ लेना ने उसका तबी इस्तमाल करें और इस पौडर को बना कर रख लें आप एक चमची ये पौडर खाना है सुबा शाम और इसमें मिलाना क्या है एक आता है एक आता है जाम उनका गौन्द वो एक चुटकी में जितना आए इसमें मिलाकर दिन में एक बार देना शुरू करें और ये जो धनियां अलग अलग रखें जाम उनका गौन्द पौडर बनाके अलग रखें जैसी जरुवत होगी उस हिसाब से देंगे पहले एक खौराक दें एक चुटकी एक चमच इस पौडर में मिलाकर और दूसरी जो खौराक होगी इसकी बच्ची की वो होगा धनिया और सी वाले खौराक उसको रात को किलाना है लेकिन उसमें नमग जैतून एक चुटकी है एक गिलास दो गिलास पाने मिलाकर इस बच्ची को दूसरी खौराक उसके साथ देना आप अगर इस तरह करते हैं तो बच्ची को फाइदा होना मुम्किन है धर्मेंद रुजी दिली से स्वागत है आपका नमस्कार हकीम साब जी जाहीं स्वागत है भाई आपका मैं सुबह आपका प्रोगाम देख रहा था आपने उसमें जिकर किया कि मठापा काम करने के लिए जीरे का सिरकाया वो लिया जाए तो जीरे के सिरके से गैस बगारा जहां पेट से संबंदी जो भी बिमारिया वो भी दूर हो सकती है और उसे कैसे लिया जाए और किस तरह इसके फाइदे हो सकते हैं यह जानना चाहरा था जीरे का सिरका खास तोर पर मुटापे के लिए है जो लोग किसी भी सूरत प होते हैं एक तो कॉलस्टार जो चर्वी जायद चर्वी जिसम में हो या खुन में हो उसको यह पिगलाता है, निकालता है खुन से भी और बाडी से भी और मुझापा क्यों को एक बडापे की तरह होता है मुटापा भी जो जितना कम वेट रखता है वो सहत मन होता है अगर वो एक्टिव हो और चर्वी के लिए मुटापे के लिए और ये गैस वगएरा ऐसीडिटी हो कब्स हो जीरा तो वैसे भी हमें ऐसीडिटी और कब्स को दूर करता है हजमा बढ़ाता है और ये फिर तीन चा दो चमच या तीन तीन चमच ले सकते हैं ज्यादे से ज्यादा गरम पानी के साथ लें और ये ना करें कि बस इसी पर निर्भर रहें पैदल भी चलें गंटा और गरम पानी भी खूब पिया करें और सबसे जरूरी होता है वेट लॉस के लिए डाइट कंट्रॉल जितनी आ आदा खाना खाया करें और ये तीर चार फायदे करता है ये खास तोर पर वैसे मौटे लोगों के लिए जिनका वेट किसी सुरत कम नहीं होता लेकिन इन सब चीजों की अत्याद भी जरूरी है